नमस्कार आप देख रहें MP News मैं हूँ पूजार अगवीर आपके साथ न्यूजरूम में बात करेंगे MP की कुछ बड़ी खबरों पर बात करेंगे इन दौर से करीब 40 किलोमीटर दूर पेडमी में माहलिया माता गौशाला है पहले ये आदर्श गौशाला के तबगे को लेकर चर्चा में आई थी लेकिन अब 150 गायों की मौत के कारण ये गौशाला अब सुर्खियों में है यहां गायों के कंकाल मिले है तो शार्षन प्रशासन्स में भी हड़कंप मच गया है प्रशासनी कमला डॉक्टर और जन प्रतनिधियों ने जायजा लिया कलेक्टर मनीश सिंग ने शुक्रुवार को गौशाला के करता धरताओं को तलब किया वहीं कलेक्टर ने तहसीलदार को मामली की जाच सौपते हुए गौशाला संचालक को ओडिट रपोर्ट लेकर कलेक्टर कार्या ले बुलाया तो वहीं गौशाला की ट्रस्टी दोपैर को रजिस्टर रसीत कटेवा आनिया रकॉर्ड लेकर कलेक्टर ऑफिस पहुचेते हुए गौशाला के लिए हो रहे निर्मान और सरकार द्वारा दिये गए करीब 1.75 करोड की अनुदान की जाच होनी चाहिए गौशाला में गायों के बिमार होनी की और उनकी मौत की सूचना ट्रस्ट ने पशुचिकत्सा विभाग को नहीं दी पशुपालन विभाग के उप संचालक डॉक्टर अशोक बरेथिया ने बताया कि हम विभाग ये जाच कर रहे हैं शवो को डिस्पोजल करने का ट्रस्ट का तरीका सही नहीं है हमारी डॉक्टर समय समय पर यहां आकर जाच करते हैं पर उन्हें भी किसी तरह की जानकारी यहां से नहीं दी जाती है महीं पेडमी के जंगलों में गायों के शवो को दो साल से फेका जा रहा था जबकि इन्हें दफनाया जाना चाहिए संसाधन और जगा होने के बाद भी शवो को फेका जाना ट्रस्ट पर सवाल खड़े कर रहा है महीं पशु चिकित्सा विभाग के चिकित्सक डॉक्टर शशांक जुमडे ने बताया कि अब विभाग ने सभी सरसट कंकालों को 6 फीट गहरा गड़ा खोद कर दफना दिया है महीं गोवंश के शवो को दो तरह से दफनाया जाता है पहले तो 6 फीट गहरा गड़ा खोद कर नमक और चूना डाल कर गाढ़ा जाना चाहिए या फिर समाधी खाद के लिए गोवर खाद की नीचे 6 महीने तक दफनाया जाना चाहिए इस विदी से गोवंश का पूरा कंकाल खाद बन जाता है ग्रामीनों का कहना है कि जंगल में 150 से जादा कंकाल है यानि कि जिस तरह से उन्हें दफनाया जाता है वैसे इन्हें नहीं दफनाया जारा और जंगलों में खुले में ही इन कंकालों को जो है इन शबों को फेक दिया जाता है वहीं ट्रस्ट के रकॉर्ड में 533 मवेशी है जबकि गौशाला में 350 मवेशी ही बाकी है बाकी 183 मवेशी कहां गए हैं इसकी जानकारी अभी ट्रस्ट ने पशुपालन विभाग को नहीं दिये वहीं टैगिंग की जाज होनी चाहिए यहां हो रहे हैं निर्मान कारे की जाज भी होनी चाहिए ऐसा जो है वहां के लोग ये बाते कर रहे हैं पहले भोपाल में गौवंश की हत्या के मामले में एक बहुत बड़ा फोलासा हुआ था बिंदोर में भी इंदोर से कुछी दूरी पर ये गौवंश की हत्या फिर से चर्चा का विशे बन गई है बढ़ते हैं अगली खबर प जिन पैरेंट्स ने बैंक से एजुकेशन लोन लेकर अपने बच्चों को एक्जाम के लिए विदेश भेजा था वो लोन चुकाने को लेकर अब चिंता में है पैरेंट्स को अब उमीद है कि सरकार इन बच्चों को वहां से निकाल कर लाई है तो यहां भी उनके भविश् बास्ता जरूर निकालेगी वहीं इंद और के स्कीम नमर 114 में रहने वाले विकास अगरवाल के बेटे अक्षद की मैडिकल की पढ़ाई के लिए 19 लाख रुपए का लोन लिया था वहीं इसकी हर महीनी की जो किष्थ होती है वो 14,000 रुपए आती हैं अक्षद दो साल पहले यूकरेन के विनिटिया में मैडिकल की पढ़ाई करने गए थे वहां सेकेंड येर के स्टूडेंट वे थे यूद के चलते मंगलवार को वह वापस इंद और लॉट कर आए पेशे से कारोबारी विकास ने कहा कि बैंक के हर महीनी की 14,000 रुपे की किष्थ आ रही है मैं दे युद्ध पदा नहीं कब तक चलेगा ऐसे में हमारी किष्थे तो चालू ही रहेगी हालत सामाने होने में कई महीने भी लग सकते हैं लेकिन तब तक पैसा भी लगेगा और बेटे की पढ़ाई भी प्रभावित होगी अगरवाल ने कहा अब लोन से ज्यादा बच्चे की भविश्य की चिंता है सरकार से उमीद है कि वो कुछ पॉजिटिव करेगी स्टूडिन्स की भविश्य को लेकर कुछ बड़ा कदम सरकार उठाएगी अगर बच्चों का भारत में किसी कॉलेज में आडमिशन हो जाए तो बहुत अच्छा होगा वहीं लोन के संबंध में अगर जरूरत लगती है तो बैंक अधिकारियों से चर्चा भी करेंगे देखा जाये तो जहां एक तरफ युद्ध चल रहा है वहां नवभविश्य जो है इस तरह से अपने आने वाले भविश्य को लोगर चिंतित है क जिस तरह से पढ़ाई पर ये लोग ध्यान दे जिस तरह से मेडिकल के स्टूडिन्स ये लोग कहलाते हैं लेकिन अब देखा जाये तो पढ़ाई का यहां पर कुछ भी समझ नहीं आ रहा है बच्चों को क्या करे क्योंकि वहां से आधी पढ़ाई करके वापस भारत लोट के वजा कर वैपार करने से जाम के स्थिती बन रही हैं तथा वैपारियों का कारोबार प्रभाविद भी हो रहा हैं आधीSi पिछले साल राजबाडा और उसके आसपास के वैपारियों ने कई बार शिकायते भी की थी, तब भी मामला सीम हाउस पहुँचा था और फिर लगातार कारवाई करी ने हटाया गया था. इससे पूरा राजबाडा क्शेत्र सडकों पर किये गए अतिकमन से मुक्त हुआ था और सभी बाजारों में ट्राफिक वैवस्थित भी हुआ था. अब फिर से ये फुटपाथ कारोबारी थेले आदी यहां काबिज हो गए हैं. इससे नाकेवल जाम की स्थिती बन रही है ब की ग्राहक मुक्य बाजारों में दुकानों तक नहीं पहुँच पा रहे हैं. वैपारियों ने बताया कि राजबाडा से लगे 11 वेपसाइक संगठन सडक कबजे के कारोबार से व्यथीत है. शेहर के मध्य भाग का ट्राफिक प्रबंधन, सुववस्थित और चाक चौबं बनाने से आर्थिक स्थितियां भी सुधर जाईगी. वहीं बर्तमान में वैपार संस्थानों तक रहाकों का पहुचना दुभर हो रहा है. वैपारियों की दर्द पीडा को व्यक्तिगत रूप से एहसास किया, जो अतुल्नी है, इंदौर कलेक्टर वर निगम कमिशनर की इद्वड इच्छा शक्ति से, राजबाडा के आसपास क्षेत्रों से अव्यद सडक कारोबारियों को सक्ति से हटाया गया था, जो की कावेल इतारीफ था, अब फिर से कबजे होना दुर्भागी पूर्न है, वहीं दौर पश्रिम क्षेत्र के सबसे बड़े समनवयक मार् अब वैवस्थित पार्किंग और दुकानदारों की पतिस परधा के कारण सडके लगाता अरजाम हो रही है, वहीं वैपारियों ने बताया कि पिपली बाजार की सडक पर सौ से ज्यादा हाथ फेरी ठेला वालों का कबजा है, वैक्षेत्र महिलाओं के खरीदी का अक्षेत हो रहा है, तता नुकसान होने से वैपारियों में रोश भी देखा जा रहा है, वहीं जिस तरह से फुटकर वैपारियों है, उनके लिए भी सरकार को कुछ प्रबंध अवश्य करने चाहिए, इसके करण उनका भी जो है, रोज मर्रा की जो जन्देगी है, जो उनका भी काम है, वो चलते रहें और वैपारियों को भी किसी समस्या का सामना नहीं करना पड़े, बढ़ते हैं अगली ख़बर पर, कऱभवन में महाशवराति पर एक दलित युवति को महादेव की पूझा करने से रोग दिया गया, पजारी ने युवति को मंदिर में एंट्री नहीं दी, महीं इस घटना को लेकर जम कर अब बावाल हो गया है, मामला टेमला गाउं का है, महाशवराति पर जब युवती पूजन करने मंदिर पहुची तो पुजारी ने उसे भीतर जाने से रोग दिया पुजारी के साथ दो महिलाय भी उसे भीतर नहीं जाने को कहने लगी युवती पूजा करने देनी की गुहार लगाती रही वहीं समयधान की दुहाई देती रही पुलिस को बुलाने की भी बात कही लेकिन उसकी एक नहीं सुनी वहीं यूवती कहती रही कि सविधान में कहा लिखा है कि यह सिर्फ तुम्हारे भगवान है इस मामले में गुरवार को यूवती के साथ अनुसुचित जाती की लोग जिसके बाद में गाउं पुलिस ने पुजारी के साथ ही दो महिलाओ पर केस दर्श किया है वहीं महाश्वरातरी के दिन पूजा खाड़ी नाम की उती शिव मंदिर में पूजन करने पहुची थी जब मंदिर में प्रवेश करने लगी तो पुजारी ने उसे बाहर ही रोक दिया वह भीतर जाने लगी तो दो महिलाएं भी उसे रोकनी लगी उसने पुलिस बुलाने को कहा तो कहने लगी बुला ले पर मंदिर के भीतर नहीं जाना काफी देर तक बहस के बाद उसे जबरन पूजन के लिए मंदिर में घुसना पड़ा पुजारी ने उसे रोकनी की कोशिश भी की महिस दोरान मौजूद लोगों ने वीडियो बना लिया ये वीडियो सामने आने के बाद अब बवाल मुझ गया है गुस्साए समाज जन, इस पिकारियाले पहुंचे उन्होंने नारे बाजिकर नियाए की मांगी है तो ये बात भी सोचने वाली एक अभी भी जाती जातपात से लोग जूज रहे हैं अभी इस वक्त भी इस पीड़ी में भी लोग जातपात को मान रहे हैं और मंदिर में प्रवेश निशेद किया जा रहा है अनुचुतित जाती की लड़की का मतलब जिस तरह से ये चीजे हो रही है ये कहां लेकर जाती है इस समाज को खैर बढ़ते हैं अगली खबर पर रूस और यूक्रेन में युद्ध छड़ा हुआ है अभी भी हालात वही है इस बीच मध्यपरदेश के एक लड़के ने रूस की धर्ती पर भारत का जंडा लहरा दिया खारविक बॉरडर से 740 किरोमीटर दूर रूस की राजधानी मासकों में वूशु गेम जो की चीनी मार्शल आर्ट है में भारत का नेत्रत्व कर गोल्ड मैडल जीता है बाविस साल के इस गोल्डन बॉय का इंटरनेशनल लेवल पर ये तीसरा गोल्ड मैडल है वे अब तक 12 मैडल हासल कर चुके हैं अब उनकी नजर एशिया आर्ट गेम्स पर है और तो ड्राइवर पिता के बेटे का इंटरनेशनल खिलाडी बनने तक का सफर आसान नहीं रहा सविधाय नहीं थी और नहीं पैसे थे कटिन संगरश के बाद उन्होंने ये मुकाम हासल किया है गुना के रोहित जाधव नाम है इनका भारगव कॉलोनी में ये रहते हैं इनकी बचपन से खेल में रूची थी वहीं पिता सुनील जाधव सेना में जाना चाहते थे लेकिन परिस्थितियों के कारण उनका ये सपना अधूरा ही रह गया ये सपना उन्होंने बेटे में जिया घर चलाने के लिए आटो चलाने लगिया बच्चों को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाया वहीं बेटा रोहित जब आठवी में था तब स्कूल में वुशू सिखाने के जिला स्तर और प्रदेश स्तर के टूनामेंट में भेजा महां गोल्ड मैडल जीता है रोहित ने और उससे उनका होसला और भी बढ़ता जा रहा है अब रोहित की जो नजहर है वो इशियाद गेम्स पर है और रोहित को हम भी शुपकामनाय देते हैं और भी जादा खेलने क की और जीतने की बढ़ते हैं अगली खबर पर मद्रप्रदेश में इन दिनों बादल च्छाने से गर्मी से कुछ राहत मेरी हैं पिछले 24 गंटे में पच्मणी और चिनवाडा में हलकी बारिश भी हुई है मौसम वग्यानिक पीके सहा ने बताया कि 5 मार्च से एक नया सिस सिस्टम भी बन रहा है जिसका असर पूरी मद्रप्रदेश में दिखाई देगा इस के चलते साथ मार्च से प्रदेश भर में बारिश भी हो सकती है इसका असर तीन दिन रहेगा यानि 9 मार्च तक इसी सिस्टम से हलकी बारिश की पूरी संभावना जो है वग्यानिक जता हैं वहीं मौसम में लगातार होरे बदलावों की वज़ह से प्रदेश में के जगा ताकमान उपर गया तो कुछ इलाकों में नीचे भी आया है वहीं की या भी दो तक तरह में कम ज्यादा होता रहेगा इनने की बात करें अगर कल रात और आद सुभह की तो ठंड हल्की कि फुल की ठंड नहसूस की गई है लेकिन कल दिन भर भी गर्मी रही लिए आने वाले दिनों में 20 तरह सही तापमान उपर नीचे होता रहेगा ऐसा वज्ञानिकों का कहना है यह थी कुछ मातवपूर्ण खबरें बाकी खबरों के लिए बने रहें MP News के साथ नमस्कार MP की नफस MP का हाथ मज़पूर्देश की हर खबर MP News TV के साथ लगातार खबरों के लिए सबस्क्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल MP News TV लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी न पूदे